नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर हमारे चैनल में दोस्तों चाहें भूंके मर जाना लेकिन कभी वी एक चीज किसी से उधार में मत लेना अन्यथा आपको हो सकता है भारी नुकसान और हो सकती है आपकी जिन्दगी पूरी तरीके से तबाह जी हाँ दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको वास्तु शास्तर के अनुसार बताएंगे कि कौन सी चीज आपको भूल कर भी उधार में नहीं लेना चाहिए अन्यता आपके साथ कुछ भी बुरा हो सकता है तो दोस्तों ये सब जानने के लिए आप लोग वीडियो के अ इंट्रेस्टिंग वीडियो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी चीज के वारे में बताने वाले हैं जिसके बिना भोजन की कलपना करना भी मुश्किल है जी हाँ दोस्तों आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं नमक के बारे में दोस्तों नमक ब कुछ माननेताएं भी हैं जिनकी अंदेखी कई तरह के नुकसान करवाती है मित्रों धनकी देवी मालचमी नाराज हो जाती है जो जीवन में कई समस्याओं का कारण बनता है दोस्तों आप लोगों ने सुना होगा कि ये आम धारना है कि नमक किसी से मुफ्तमी नहीं लेना चा इसके अलावा नमक फेकना या बरवाद करना भी बहुत अशुब माना जाता है इसके पीछे कुछ महत्मूर कारण भी है आये जानते हैं दोस्तों कई बार परोसी एक दूसरे से किचन की चीजें उधार माग लेते हैं और बाद में लोटा देते हैं हमेसा ध्यान रखें कि इस तरह उधार में कभी भी ना तो नमक दें और ना ही लें ऐसा करने से परिवार पर आर्थिक संकट आता है धन हानी होती है और इससे घर में नकारत मकता बढ़ जाती है दोस्तों यहां तक कि कभी भी नमक की चोरी भी नहीं करना चाहिए नमक वैसे तो बहुत सस्ती वहीं दोस्तों नमक की बरवादी करने से भी कई तरह की मुसीबतیں जिलनी पड़ सकती है नमक का संबन्ध धन बहुतिक सुक देने वाले शुक्र ग्रे से जोड़ा गया है नमक बरवाद करने या फेकने से शुक्र कमजोर होता है इससे दोस्तों कई तरह के की आपको प्रशानियां आ सकती हैं और जीवन में धन और सुक कम हो सकता है दोस्तों नमक उधार देना या दान देना अच्छा नहीं माना जाता है लेकिन जब पित्र पच जैसे मौकों पर ब्राह्मन को सीधा यानि गिये हूं दाल चावल घी तेज आज बोजन बनाने की पूरी सामग दान में दिया जाता है तब इसके साथ नमक जरूर दें तब ही दोस्तों दान पूरा होता है दोस्तों नमक का सही तरीके से उप्योग करें और इससे घर की निगेविटरी दूर करें इसके लिए हफते में एक बार पानी में नमक डाल कर घर में पोचावस्य लगाएं साथ अगर के वास्तु दोस्त दूर करने के लिए बात्रूम में एक कटोरी में नमक भरकर रख दी और इसे हर अपते बदलते रहें तो दोस्तों ये थी नमक से संबंदित वास्तु शास्त्र के नुसार पहुती महत्पूर जानकारी जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बाक्स में जरूर बताईए मैं मिलता हूं उगले वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई थैंक्स फार वाचिंग मैं वीडियो